नमस्कार दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ़्टी बैंकनिफ्टी कल तेरह मई यानी कि सोमवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। पिछले कुछ दिनों से दोस्तों मैं खाली मार्केट को ऑब्जर्व कर रहा हूं, खासकर चार जून तक जब तक इलेक्शन का रिजल्ट नहीं आ जाता, क्योंकि इंडिया विक्स ऑलरेडी अठारह से ऊपर जा चुकी है, साढ़े अठारह के आसपास है, तो मार्केट बहुत ज़्यादा वोलेटाइल होती है। बीच में कुछ दिन काम किया था, लेकिन जिस तरीके से आपको मार्केट के हालात दिख रहे हैं, मार्केट लगातार ये प्रॉफिट बुकिंग की वजह से गिरती जा रही है। ऐसे में बहुत सारे लोग घबरा रहे हैं। देखिए घबराने की इसमें कोई बात नहीं है। आप एक बात बताइए, मैं खासकर उन लोगों से जो मंदी का सामना नहीं कर पाते हैं, भाई देखिए जब तक आप मंदी का सामना नहीं करोगे ना, ट्रेडर नहीं बन सकते हो। तेजी में तो हर कोई बुली हर्षद मेहता होता है, इसलिए मंदी भी हमको देखनी चाहिए। अब आप खुद सोचिए, हम हर गिरावट में मैं आपका हमेशा हौसला बढ़ाता हूँ लॉजिक के साथ। अगर ये मार्केट में मोमेंटम जारी रहता, इस प्रॉफिट बुकिंग की वजह से ये नया हाई लगा यहाँ पे। अगर दोस्तों ये प्रॉफिट बुकिंग नहीं आती तो ये नया हाई कैसे लगता? फिर से प्रॉफिट बुकिंग आई, फिर से एक नया हाई लगा। तो अगर ये प्रॉफिट बुकिंग नहीं आती तो हम प्रॉफिट बुक करते कब और नया हाई कैसे लगता? अब ऐसे खड़ी खड़ी तो मार्केट ऊपर जा नहीं सकती है। एक अच्छा प्राइस पैटर्न बन रहा है, प्राइस एक्शन बन रहा है, कोई खतरे की बात नहीं, ये गिरावट है, चलती रहती है। वैसे भी पिछले कई दिनों से गिर रही है, तो अब रिकवरी करने का मेरे ख्याल से समय आ गया है। थोड़ा सा एक हफ्ता डेढ़ हफ्ता और लग सकता है, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ से फिर मार्केट ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार डेढ़ हज़ार पॉइंट मैक्सिमम मुझे लगता है ऐसा गिर सकती है उसके, या फिर यहीं से मार्केट वापस मुड़ सकती है। चलिए छोटे टाइम फ्रेम में इंट्राडे के लिहाज से देखते हैं कहाँ पे मोमेंटम मिल सकता है। अड़तालीस हज़ार जब ब्रेक हुआ था तब तो हमने काम किया था पुट साइड का, मैंने पोस्ट भी किया था कुछ आपको कि ऐसे ऐसे ये लेवल इंपॉर्टेंट और अच्छा मोमेंटम भी मिला था। उसके भी बाद एक दिन का मैंने छुट्टी कर लिया था बीच में, क्योंकि मैं मार्केट पे अभी ज़्यादा ट्रेड नहीं कर रहा हूँ, ऑब्जर्व कर रहा हूँ मार्केट को, क्योंकि फंक्शन है और मैंने आपको बताया भी था। फिर भी मैं आपके लिए समय निकाल के वीडियो बना रहा हूँ। अब इंट्राडे के लिहाज से बहुत सारे लोग बोलते हैं सर रिकवरी कब आएगी, रिकवरी कब आएगी। आप एक चीज़ नोटिस कीजिएगा, ये नॉलेज की बात है, हमेशा आपको काम आएगी। अगर आप यहां से लेके यहां तक की गिरावट में देखोगे, बैंक निफ़्टी लाल रंग में बंद हुई है, तो जो मार्केट गिर थी ना, मार्केट कम गिर रही थी लेकिन स्टॉक ज़्यादा गिर रहे थे। मतलब जो भी स्टॉक है उनका प्राइस ज़्यादा टूट रहे थे, आपकी पोर्टफोलियो ज़्यादा रेड में गई हुई मिलेगी। मार्केट इतनी नहीं गिरी थी जितने स्टॉक गिर रहे थे। अब अगर आप लास्ट ट्रेडिंग सेशन यानी कि कल का अगर शुक्रवार का आप ट्रेडिंग सेशन देखोगे तो मार्केट भले ही लाल रंग के निशान में बंद हुई हो, लेकिन ज़्यादातर स्टॉक थोड़े से प्लस में थे और आपका पोर्टफोलियो भी कहीं ना कहीं एट्टी परसेंट लोगों का प्लस में ही मिलेगा, यानी कि स्टॉक थोड़े से रिकवर किए हैं। ये साइन होता है दोस्तों मार्केट अब अपने आप को सेटल कर रही है, कहीं ना कहीं सपोर्ट फाइंड आउट कर रही है और मार्केट रिकवरी के लिए तैयार हो सकती है। अब इंट्राडे में हम इसको कैसे प्लान कर सकते हैं, उसके लिए लेवल जानना जरूरी है। अभी जो इंपॉर्टेंट लेवल है दोस्तों बैंक निफ़्टी का वो है छियालीस हजार नौ सौ।
या फिर सैंतालीस हज़ार के बीच में। ये 150 पॉइंट दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है बैंक निफ़्टी के लिए। और जो कल के लिए ब्रेकडाउन लेवल है वो है सैंतालीस हज़ार तीन सौ का। क्लोजिंग बैंक निफ़्टी की आई है सैंतालीस हज़ार चार सौ इक्कीस पे। अब जब तक दोस्तों ये लास्ट स्विंग ब्रेक नहीं कर देती, जो लोग पूछते हैं कि रिकवरी कब आएगी, कैसे पता चलेगा, देखिए सिंपल है बिल्कुल। आप थोड़ा सा प्राइस एक्शन को पढ़ना शुरू कर दीजिए। अगर आप दोस्तों यहाँ पे अगर स्विंग देखोगे ना, मुख्य जो स्विंग है, मेन मेन जो स्विंग है, कहीं पे भी आपको स्विंग में ऐसा नहीं दिखेगा कि मार्केट ने लास्ट स्विंग के ऊपर कोई ऐसा स्विंग बनाया हो। आपको दिख रहा है कहीं पे, यहाँ पे इस स्विंग को ब्रेक किया था, फटाक से नीचे आ गया मूविंग एवरेज को टच करके, कहीं ना कहीं लास्ट स्विंग बैंक निफ़्टी ने ब्रेक नहीं किया है। तो अगर ब्रेक करते तो इंट्राडे में हमको मूव कब मिलेगा? सिंपल सा चीज है, हमारे पास एक जो लास्ट स्विंग है वो सैंतालीस हजार छह सौ पे ये स्विंग है। अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों कल फ्लैट खुलती है, हल्की फुल्की गैप अप खुलती है, सैंतालीस हजार छह सौ के ऊपर निकल के थोड़ा एकदम ऊपर निकलते ही बुलिश हम नहीं हो सकते, सीधी सी बात है, क्योंकि ऐसे ट्रैप हो जाओगे, पूंछ बनाएगी, क्योंकि इंडिया विक्स हाई है तो वोलेटाइल रह सकती है। एकदम से ब्रेकआउट अगर स्विंग का आता है तो हम बुलिश नहीं हो सकते। हाँ, अगर फ्लैट खुले या हल्की फुल्की गैप अप खुले, अगर सैंतालीस हजार छह सौ के ऊपर निकले, थोड़ा सा नीचे आए, फिर से अगर ब्रेक करती है, अब आपको ना एक डब्ल्यू पैटर्न यहाँ पे और प्राइस एक्शन दोनों एक साथ देखने को मिल जाएंगे। और फिर जो अगला हमारा टारगेट होगा वो अड़तालीस हज़ार का हो जाएगा, क्योंकि मेन जो ब्रेकडाउन हुआ है राउंड लेवल का वो यहाँ से हुआ है। तो अगर बैंक निफ़्टी कल फ्लैट खुल दी है सैंतालीस हज़ार छह सौ के ऊपर कोई भी एक प्राइस एक्शन बनाती है, चाहे वो पाँच मिनट में बने, या तो स्विंग के नीचे या फिर पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं थोड़ी सी रिकवरी प्लान करूंगा, मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। बस दिक्कत ये है दोस्तों, ये रिटेस्ट कर सकती है पचास दिन के मूविंग एवरेज को, जो कि सैंतालीस हज़ार छह सौ नब्बे के आसपास, सात सौ के आसपास है। तो होगा क्या, ज़्यादा चांस किस चीज़ के हैं, अगर रिकवरी आनी होगी तो छह सौ के ऊपर निकलेगी, एक थोड़ा सा मूविंग एवरेज को टच करके ऐसा स्विंग बनाएगी और फिर से कंटिन्यू करेगी। अगर ऐसा प्राइस एक्शन बनता है तो इसमें मूविंग एवरेज की भी रेस्पेक्ट हो जाएगी और स्विंग भी बन जाएगा और ब्रेकआउट भी आ जाएगा, तो एक दो सौ, तीन सौ या फिर चार सौ पॉइंट की हमको रैली देखने को मिल सकती है अपर साइड। और हो सकता है अगर वो रैली एक दो दिन तक रुकी रही, टिकी रही, तो फिर हमको रिकवरी भी देखने को मिल सकती है मार्केट में। अगर वो जो रैली, अगर यहाँ से रैली आती है दो सौ चार सौ पॉइंट की और वो नहीं टिक पाती है तो हमको एक डेढ़ हज़ार पॉइंट और गिरावट देखने को मिल सकती है, जिसका हम एनालिसिस करेंगे जब मार्केट कुछ दिन और बंद हो जाएगी, थोड़ा सा चालू रह के, ठीक है, ट्रेडिंग करके। अब देखिए ब्रेकडाउन लेवल है सैंतालीस हज़ार तीन सौ का, जहां पे सपोर्ट लिया। और अगर आप हिस्ट्री में देखोगे थोड़ा सा जाके तो यहाँ पे एक सपोर्ट था, ऐसे ही सपोर्ट नहीं लिया है। आप यहाँ पे देखोगे बहुत अच्छा सपोर्ट था, मूविंग एवरेज का यहाँ पे ब्रेकआउट आया था और एक अच्छा प्राइस एक्शन भी यहाँ पे आप देखोगे तो बना हुआ था। और नेक्स्ट जो प्राइस एक्शन है वो छियालीस हज़ार नौ सौ पचास से लेके सैंतालीस हज़ार, जो कि एक साइकोलॉजिकल लेवल है, वहां तक है। तो एक सिंपल सा आपका ये एनालिसिस हो गया पुट साइड का।
अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों फ्लैट खुलती है, हल्की फुल्की गैप डाउन खुलती है, सैंतालीस हज़ार तीन सौ के नीचे निकल के इस तरीके का कोई प्राइस एक्शन बनाती है, तो फिर जो ये स्विंग बन रहे हैं इस तरीके के, ये दोस्तों कंटिन्यू हो जाएगा ये प्राइस एक्शन। और जो नीचे सपोर्ट है छियालीस हज़ार नौ सौ पचास से लेके सैंतालीस हज़ार के बीच में, यहाँ तक हमको ढाई सौ, यहाँ तक हमको तीन सौ, साढ़े तीन सौ पॉइंट की डाउन साइड मोमेंटम देखने को मिल सकती है। अगर ऐसा स्विंग बनता है ब्रेकडाउन होने के बाद तो पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। सिंपल सा दोस्तों ये फ्लैट ओपनिंग का एनालिसिस है, ज़्यादा अभी मत्था पच्ची कीजिए मत क्योंकि विक्स बहुत ज़्यादा हाई है, मार्केट वोलेटाइल हो रही है। सेफ ट्रेडर बिल्कुल दूर रहिए इंडेक्स से, क्योंकि जब तक विक्स नॉर्मल नहीं हो जाती है और चार जून तक मेरे को लगता ही है ऐसे ही रहने वाली, तो सेफ ट्रेडर थोड़ा सा दूरी बना के रखिएगा भाई। मार्केट हमेशा खुलेगी, बिना बात हाथ जलाने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। अब देखिएगा अगर गैप अप खुल जाती है, गैप अप भी हमको ये देखना कि कहाँ पे खुल रही है, सात सौ से लेके छह सौ के बीच में खुल रही है तो ये थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग एक बार आ सकती है मूविंग एवरेज को टच करके। शुरुआती एक दो कैंडल ये डाउन साइड बना के अगर फिर से दिन का हाई ब्रेक करती है, मूविंग एवरेज को अपसाइड ब्रेक करती है, तो इसका मतलब बायर आ गए हैं मार्केट में और मूविंग एवरेज टेस्ट हो गई है, तो दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड जाना ही पसंद करूंगा। अगर दोस्तों गैप डाउन खुलती है, अब सैंतालीस हज़ार दो सौ के आसपास गैप डाउन अगर खुल गई या फिर सैंतालीस हज़ार तीन सौ के आसपास खुल गई, तो हमारे पास सैंतालीस हज़ार तक का तो स्पेस है, लेकिन उसके नीचे फिर थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। हम सैंतालीस हज़ार के नीचे निकल के कोई ऐसा स्विंग बनाएगी गैप डाउन खुल के, तभी हम और ज़्यादा नेगेटिव हो सकते हैं। साथ में डेटा भी देखना पड़ेगा, डेटा कैसा है, नेगेटिव है या पॉजिटिव है। अगर यहाँ पे जाके डेटा ज़्यादा नेगेटिव नहीं है तो यहाँ से रिकवरी कर सकते हो, और यहाँ पे जाने के बाद डेटा प्रॉपर नेगेटिव बना रहता है तो फिर और भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। जैसा कि मैंने आपको लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी बताया था कि अड़तालीस हज़ार का लेवल टूटता है तो एक अच्छी प्रॉफिट बुकिंग और आ सकती है। हालांकि जब तक अड़तालीस हज़ार का लेवल टूट रहा था तब पहले ही नेगेटिव थी मार्केट, लेकिन और भी ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग आई क्योंकि डेटा नेगेटिव बना हुआ था, ठीक है। तो अगर बड़ा गैप डाउन खुल जाती है तो दोस्तों फिर कहीं ना कहीं सैंतालीस हज़ार के आसपास या तो एक डब्ल्यू पैटर्न फाइंड आउट करना, या फिर यहाँ पे एक bullish candle, hammer candle type find out करना और उसका हाई ब्रेक होने देना, तो यहाँ से हम रिकवरी प्लान कर सकते हैं पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के वापिस से जो आज का लो है यहाँ तक के टारगेट के लिए। और अगर हल्का फुल्का गैप डाउन खुलती है, जब तक हम बुलिश नहीं होंगे भाई गैप डाउन में, जब तक ये अगर हल्का फुल्का गैप डाउन खुलती है तो, तो तब तक हम बुलिश नहीं होंगे जब तक ये लास्ट जो क्लोजिंग प्राइस है इसके ऊपर मार्केट यानी कि सैंतालीस हज़ार पाँच सौ, सैंतालीस हज़ार चार सौ पचास के ऊपर निक-, नहीं निकलना शुरू कर देती, तब तक बुलिश होना थोड़ा सा खतरे से खाली होगा भाई, ठीक है। तो हल्के फुल्के गैप डाउन में हम क्या करेंगे, इसका हाई ब्रेक होने देंगे और अच्छा सा स्विंग बनने देंगे। ज़्यादा बड़ा गैप डाउन खुलती है तो फिर बचेगा कुछ नहीं, कहीं ना कहीं सैंतालीस हज़ार के आसपास हमको रिकवरी के लिए सपोर्ट फाइंड आउट ही करना पड़ेगा। और सैंतालीस हज़ार के नीचे निकले तो हम आ, क्या बोलते हैं, तभी काम करेंगे जब एक अच्छा सा सैंतालीस हज़ार के नीचे स्विंग बन जाएगा और डेटा नेगेटिव बना रहेगा, ठीक है। हाँ, डेटा के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, मैं बताता रहता हूँ जैसे भी मुझे टाइम मिलता है। हो सकता है कल या परसों एक दो दिन तक टाइम ना रहे, लेकिन मैं कोशिश करूंगा अपडेट करने की। आगे आपको डेटा मिलता रहेगा प्रॉपर ऐसे ही, क्योंकि अभी थोड़ा सा जैसा कि मैंने आपको फंक्शन के बारे में बताया तो चल रहा है, तो थकावट भी बहुत हो जाती है क्योंकि काम वगैरह ज़्यादा करना पड़ता है। तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई कॉल टिप्स का ग्रुप नहीं है भाई। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट में मैं पिन कर दूंगा। ओरिजिनल चैनल को ही ज्वाइन करें, ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ भाई मेरे नाम से कॉल टिप्स के लिए किसी को एक पैसा ना दें, ठीक है। चलिए निफ़्टी को देखते हैं। निफ़्टी की दोस्तों क्लोजिंग आई है बाईस हज़ार पचपन पे। अच्छा, जिस जिसको लास्ट वीडियो की एनालिसिस याद हो, ये लाइन मैंने आप सबके सामने लगाई थी इक्कीस हज़ार नौ सौ पैंतीस के आसपास की, शायद यही लाइन थी, पता नहीं यहाँ पे थी। बाईस हज़ार पचपन का हमारा हमने जरूर जिक्र किया था कि बाईस हज़ार पचपन पे एक सपोर्ट बन रहा है, फिर बाईस हज़ार पे एक सपोर्ट बन रहा है। ये नीचे कहाँ तक आई थी, इक्कीस हज़ार नौ सौ तैंतीस तक आई, क्योंकि सेलिंग प्रेशर ज़्यादा था, ठीक है। तो यहाँ पे थी शायद ट्रेंड लाइन, यहाँ पे नहीं थी, वो हमारे बाई मिस्टेक में भूल गया बोलना, यहाँ पे थी शायद हमारी ट्रेंड लाइन, जिसके थोड़ा सा ब्रेकडाउन होकर मार्केट ने रिकवरी किया कहीं ना कहीं उसी के आसपास के लेवल से। अब 10-20 पॉइंट 50 पॉइंट ऊपर नीचे इसलिए चलता रहता है दोस्तों क्योंकि विक्स नॉर्मल नहीं है। ये सारा का सारा खेल जब मार्केट वोलेटाइल होती है तो विक्स पे डिपेंड हो जाता है, तो 10-20 पॉइंट 50-60 पॉइंट ऊपर नीचे हो जाती है। इसलिए बोलते हैं सभी लोग, मैं, मैं नहीं, सभी बोलते हैं कि भाई विक्स हाई है, सेफ ट्रेडर थोड़ा सा दूर रहिए क्योंकि प्रीमियम कम बढ़ते हैं। अब क्लोजिंग आई है बाईस हज़ार पचपन पे। अभी भी बाईस हज़ार का जो लेवल है दोस्तों वो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है और साइकोलॉजिकल लेवल है, जैसा कि आपको पता है। सपोर्ट जो हमको दिख रहा है वो इक्कीस हज़ार नौ सौ पैंतीस पे दिख रहा है, हालांकि लास्ट जो सपोर्ट था वो टेस्ट हो चुका है यहाँ पे। तो बाईस हज़ार के नीचे निकल के फ्लैट खुलती है, बाईस हज़ार नीचे निकलती है, इस तरीके का कोई स्विंग बनाती है, तो अगला जो हमको टारगेट दिख रहा है वो इक्कीस हज़ार आठ सौ तक का, इक्कीस हज़ार सात सौ अस्सी तक का भी हमको मोमेंटम देखने को मिल सकता है। पंद्रह बीस पॉइंट का एसएल डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा, लेकिन देखिए ध्यान से सुनिएगा, फ्लैट खुले, बाईस हज़ार का लेवल टूटे, फिर बाई इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास, नौ सौ साठ के आसपास से वापस थोड़ा सा रिकवर करके फिर से अगर ये लेवल टूटता है तब हमको ये मोमेंटम मिल सकता है, यानी कि ये स्विंग जब टूटता है, ठीक है। और अगर दोस्तों गैप डाउन खुल गई सीधा इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास के आसपास, फिर हम वेट करेंगे कब ये इक्कीस हज़ार नौ सौ चालीस के नीचे निकल के क्लोज करती है पंद्रह बीस मिनट की कैंडल, और फिर थोड़ा सा रिकवर करके फिर से कंटिन्यू करती है, तो दिन का लो जो टूटेगा, पहली पंद्रह मिनट की कैंडल को हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे, अगर नेगेटिव बनती है तो गैप डाउन खुल के, फिर जैसे ही दिन का लो टूटेगा एक स्विंग बनेगा, इक्कीस हज़ार आठ सौ तक का हमारा वहीं टारगेट हो जाएगा, यानी कि जो कुल मिला के जो नेक्स्ट सपोर्ट है वो इक्कीस हज़ार आठ सौ सात सौ अस्सी के बीच में है, तो पुट साइड में यहाँ तक प्लान करना पसंद करूंगा। रिकवरी दोस्तों निफ़्टी में कब प्लान करेंगे, जब ये 50 दिन का मूविंग एवरेज टूटना शुरू हो जाएगा अपर साइड, ठीक है। और मूविंग एवरेज अब भाई बाई बाईस हज़ार सौ के आसपास, नब्बे के आसपास। तो फ्लैट खुले या हल्की फुल्की गैप अप भी खुले, बाईस हज़ार सौ के ऊपर निकल के इस तरीके का एक स्विंग बना देती है तो अगला टारगेट जो हमारा होगा दोस्तों वो होगा दो सौ दिन का मूविंग एवरेज या फिर बाईस हज़ार दो सौ तक का। चलिए मैं मार्क कर देता हूं इसको भी ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। ये हमारा दोस्तों अगला टारगेट होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं देखोगे तो आप यहीं से सपोर्ट लेके रिकवरी आई थी, फिर ब्रेकडाउन हो गया, रिटेस्ट भी हो गया, तो ये लेवल इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि बाईस हज़ार दो सौ के आसपास है। तो अगर फ्लैट खुले, हल्की फुल्की गैप अप खुले, बाईस हज़ार सौ के ऊपर निकले, कोई स्विंग बना देती तो सौ पॉइंट का मोमेंटम हमको अपसाइड निफ़्टी में देखने को मिल सकता है। पंद्रह बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अभी आप ऑप्शन चेन में एक बार देखिएगा, आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। निफ़्टी का ऑप्शन चेन है, सपोर्ट कहाँ पे दिख रहा है, बाईस हज़ार का लेवल पे एक हज़ार एक लाख चौंतीस हज़ार मंदड़िए बैठे हैं, एक लाख बयासी हज़ार तेजड़िए बैठे हैं, यानी कि अच्छा खासा बाईस हज़ार पे सपोर्ट है। रेजिस्टेंस देखिए बाईस हज़ार सौ पे बासठ हज़ार बैठे हैं तेजी वाले और एक लाख ग्यारह हज़ार मंदी वाले। तो बाईस हज़ार सौ के ऊपर अगर निकलेंगे कोई स्विंग बना दिया तो ये लोग सीधा सीधा ट्रैप हो जाएंगे और मार्केट में सौ पॉइंट का मोमेंटम यानी कि बाईस हज़ार दो सौ जो अगला रेजिस्टेंस है यहाँ तक हमको मोमेंटम देखने को मिल सकता है। डाउन साइड अगर आप देखोगे तो बाईस हज़ार के नीचे निकलेगा कोई स्विंग बनता है तो आप सपोर्ट देखिए इक्कीस हज़ार नौ सौ पे इतना अच्छा नहीं है, इक्कीस हज़ार आठ सौ पे थोड़ा सा ठीक ठाक है, नौ दस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट का फर्क है इक्कीस हज़ार सात सौ आठ सौ पे, और सपोर्ट चार्ट में भी इक्कीस हज़ार आठ सौ पे दिख रहा है, ठीक है। तो बाईस हज़ार के नीचे निकल के कोई स्विंग बनाती है, चाहे वो गैप डाउन खुले चाहे वो फ्लैट खुल के निकले, तो एक मोमेंटम हमको डाउन साइड सौ दो सौ पॉइंट का देखने को मिल सकता है। दो दिन की दोस्तों छुट्टी थी तो ऐसा नहीं है कि मार्केट खुलते ही आप घुस जाओगे, मार्केट को सेटल होने देना, डेटा वगैरह अपडेट मैं कर दूंगा अगर कोशिश रहेगी, अगर मुझे टाइम मिला तो, लेकिन सेटल होने देना। Option chain Nifty bank Nifty दोनों की दस बजे के बाद देखनी है, उससे पहले मत देखना, क्योंकि पोजीशन जो है ओपन इंटरेस्ट जो है वो सेटल होता है, पोजीशन कटती है नहीं बनती है, ठीक है। तो दस बजे के बाद ही देखना ऑप्शन चेन को। अब बैंक निफ़्टी सैंतालीस हज़ार पाँच सौ एक हल्का सा राउंड लेवल है, यहीं पे एक रेजिस्टेंस है जो कि चार्ट में हमको दिख रहा था स्विंग सैंतालीस हज़ार छः सौ पे, ठीक है। और सैंतालीस हज़ार आठ सौ पे अगर आप देखोगे तो ओपन इंटरेस्ट एक लाख के आसपास है, तो ऑप्शन चेन में कहीं ना कहीं आठ सौ पे एक रेजिस्टेंस हमको दिख रहा है, लेकिन हो सकता है ये सुबह तक चेंज हो जाए दस बजे के बाद, तो वो हम देख लेंगे। तो कहीं ना कहीं सैंतालीस हज़ार पाँच सौ छः सौ के ऊपर निकलेगा कोई स्विंग बनता है तो अड़तालीस हज़ार का टारगेट डोर खुला है बैंक निफ़्टी के लिए, हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं स्विंग बनने के बाद, बिना स्विंग बने काम मत कीजिएगा। अगर तीन सौ के नीचे निकलते तो अगला जो सपोर्ट है वो सैंतालीस हज़ार पर ही है, एक लाख के यानी कि तिरानवे हज़ार ओपन इंटरेस्ट है तेजी वालों का सोलह हज़ार के मुकाबले, ठीक है। तो यहाँ तक हमको तीन सौ पॉइंट का डाउन साइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है अगर अच्छा सा स्विंग बना चार सौ तीन सौ के नीचे निकलने के बाद। तो, तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, आज का वीडियो यहीं तक था। आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आए। वीडियो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतमंद लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।